नमस्कार दोस्तों, मैं advocate Vishnudhari Singh, advocate Vishnudhari Singh legal channel में आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, प्रत्येक रविवार को मेरा क्वेश्चन आंसर सीरीज होता है। आज रविवार है दोस्तों, आज मैं आपके चुनिंदा प्रश्नों का उत्तर दे रहा हूं, जो बड़े इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। हमारे कमेंट बॉक्स में बहुत सारे दर्शकों ने कमेंट किया था अपने अपने प्रश्न को पूछकर, उन प्रश्नों का जवाब भी मैंने कमेंट बॉक्स में दिया है। अभी जो चुनिंदा प्रश्न है उसका जवाब मैं यहाँ दे रहा हूँ। आइए दोस्तों, अब बिना समय गंवाए अब अपने हम मूल टॉपिक पर चलें, यानी प्रश्नोत्तर कार्यक्रम में। दोस्तों, पहला प्रश्न है प्रभास सिंह जी का। प्रभास सिंह जी ने मैं अपने कमेंट बॉक्स में प्रश्न किया कि मेरे दादाजी ने अपनी संपत्ति को मेरी माँ के नाम पर वसीयत कर दिया। जमीन मेरी माँ की कब्जे में है, लेकिन हमारे दादाजी की मृत्यु हो गई है। अब मेरी माँ प्रोबेट कराना चाहती है। क्या ऐसी परिस्थिति में वह प्रोबेट हो सकता है? क्या इनका प्रोबेट खारिज हो सकता है या इनके पक्ष में प्रोबेट हो सकता है? चूंकि ये लोग अब कोर्ट में प्रोबेट के लिए जाएंगे। उत्तर में मुझे कहना है प्रभास सिंह जी, अगर दादाजी की निजी संपत्ति होगी या निजी हिस्से की संपत्ति होगी तो आपके माँ के नाम पर जो उन्होंने वसीयत किया है वह सही है और उसका प्रोबेट होगा। लेकिन अगर आपके दादाजी ने ज्वाइंट फैमिली प्रॉपर्टी को या पैतृक संपत्ति को आपके माँ के नाम पर वसीयत कर दिया है, ऐसी परिस्थिति में उनके नाम पर प्रोबेट नहीं होगी, क्योंकि ज्वाइंट फैमिली प्रॉपर्टी का वसीयत नहीं किया जा सकता, शामिलात संपत्ति का वसीयत नहीं किया जा सकता, पैतृक संपत्ति का बिना बंटवारा किए वसीयत नहीं किया जा सकता। अगला प्रश्न है जयकर राहुल जी का। इन्होंने अपने प्रश्न में कहा कि मेरे पिताजी जिस समय उनकी उम्र सत्रह साल थी, अपने चाचा जी के नाम पर एक रजिस्ट्री से सेल डीड कर दिया। चाचा ने अब म्यूटेशन के लिए आवेदन दिया है, क्या अब वह रजिस्ट्री कैंसिल हो सकती है? अगर हो सकती है तो कैसे? जयकर राहुल जी, उत्तर में मुझे कहना है कि अगर आपके पिताजी नाबालिग थे, वास्तव में जमीन बेचते समय आपके पिताजी नाबालिग थे, तब आप सिविल कोर्ट में जाएं, title declaration suit cum possession recovery suit वहां फाइल करें। उसके अंदर में आप यह साबित करें कि आपके पिताजी की उम्र मात्र सत्रह साल थी जिस समय उन्होंने जमीन बेचा था। चूंकि नाबालिग के द्वारा बेचा गया कोई भी जमीन की रजिस्ट्री शून्य मानी जाती है, इस प्रकार आपके पिताजी के द्वारा किया गया वह रजिस्ट्री जो आपके चाचा जी के नाम पर किया था वह रजिस्ट्री शून्य मानी जाएगी और वह जमीन आपको वापस मिल जाएगी। लेकिन इसमें शर्त इतना ही है कि आपको यह साबित करना होगा कि आपके पिताजी की उम्र रजिस्ट्री करते समय सत्रह साल थी। इसके लिए आपको सिविल कोर्ट में अपने पिताजी का जन्म प्रमाण पत्र से यह बात साबित करनी होगी। जन्म प्रमाण पत्र एक मूल दस्तावेज है जिसके आधार पर आप साबित कर सकते हैं कि यह जमीन आपके पिताजी ने जिस समय बेची थी उस समय वह नाबालिग थे। अगला प्रश्न है चेतन पट्टीदार जी का। चेतन पट्टीदार जी ने अपने प्रश्न में कहा कि मैंने एक कॉलोनी के बगल में जमीन खरीदी, कॉलोनी के गाइडलाइन के अनुसार दाखिल खारिज भी हो गया, लेकिन एक बगल के पत्रकार महोदय जो हैं वो अब सब रजिस्ट्रार के यहाँ कंप्लेंट किए हैं कि जो रजिस्ट्री हुई है उस पर दाम शुल्क कम दिया गया है। इसका जवाब अब मैं क्या दूं? उत्तर में मुझे कहना है चेतन पट्टीदार जी, आप उसके जवाब में यह लिखें कि मुझे नहीं मालूम था कि आप इस ज़मीन की स्टाम्प ड्यूटी कितनी है। अगर स्टाम्प ड्यूटी कम दिया गया है, आप अभी देने को तैयार हैं। अगर आप ऐसा लिख देते हैं और आप अपना स्टाम्प शुल्क जो आप कम दिए हैं, अगर उसे आप देने को तैयार हैं, आप देने के लिए तत्पर हैं, वैसी परिस्थिति में आपकी रजिस्ट्री वैलिड हो सकती है। क्योंकि कम स्टाम्प शुल्क के आधार पर भी रजिस्ट्री कैंसिल हो सकती है। इसलिए आप तत्पर रहें कि आप अपने कम स्टाम्प शुल्क को तुरंत रजिस्ट्रार के ऑफिस में जमा करके अपनी रजिस्ट्री को वैलिड करा लें। अब अगला प्रश्न है राघवेंद्र पाल जी का। राघवेंद्र पाल जी ने अपने प्रश्न में कहा, मेरे एक चाचा जी हैं जो निसंतान हैं, वो हम ही सब लोग के साथ रहते हैं। मेरे बड़े भाई ने उनसे अगर ज़मीन अपने नाम पर करवा लिया, क्या ऐसी परिस्थिति में उस ज़मीन पर मेरा हक बन सकता है? उत्तर में मुझे कहना है राघवेंद्र पाल जी, अगर आपके चाचा जी ने आपके बड़े भाई के नाम पर सेल डीड एग्जीक्यूट कर दिया, यानी केवाला कर दिया, यानी विक्रय पत्र कर दिया या उन्हें दान में दे दिया, वैसी परिस्थिति में वह जमीन के मालिक आपके बड़े भाई हो गए। लेकिन अगर तहसीलदार के यहाँ सिर्फ अपने नाम पर आपके बड़े भाई ने दाखिल खारिज करवाकर उस जमीन को अपने नाम पर कर लिया है, ऐसी परिस्थिति में आप सिविल कोर्ट में जाकर के टाइटल पार्टीशन सूट करके उस संपत्ति पर अपना हिस्सा प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए एक शर्त है कि आपके चाचा जी का स्वर्गवास होना जरूरी है। जब तक चाचा जी जिंदा हैं, अपने हिस्से के वो खुद मुख्तार हैं, खुद मालिक हैं। अब अगला प्रश्न है निरंजन सिंह जी का। इन्होंने कहा कि मैं बाहर रहता हूँ, मेरा परिवार शामिलात है, बिना मेरे परिवार में बंटवारा किए मेरी माँ ने अपने हिस्से की जो जमीन है वो किसी बाहरी व्यक्ति को बेच दिया, क्या वो हक्के वाला कैंसिल हो सकता है? उत्तर में मुझे कहना है निरंजन जी, आप उसके लिए सिविल कोर्ट में जाएंगे। सिविल कोर्ट के अंदर में आपको एक केस फाइल करना होगा जो हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम की धारा 22 के अंदर में केस होगा। इसके अंदर में आप उस जमीन के रजिस्ट्री का कीमत देना होगा, उस जमीन का जो वैल्यूएशन उस सेल डीड पर लिखा है उसका कीमत जमा करना होगा और तब वह रजिस्ट्री कैंसिल होकर के उस जमीन के खरीदार को आदेश दिया जाएगा कि आप इस जमीन को इनके नाम पर, जो उनके बेटे हैं उनके नाम पर ट्रांसफर कर दें, तब वह जमीन आपको मिल सकती है। लेकिन शर्त है कि उस रजिस्ट्री पर जितना वैल्यूएशन जमीन का दिया हुआ है उतना वैल्यूएशन आपको न्यायालय में जमा कर देना होगा। इसमें और एक दो शर्त है, आपकी माँ ने जो रजिस्ट्री किया है बाहरी व्यक्ति को, वह एक साल के अंदर होनी चाहिए। अगर एक साल से ज़्यादा हो जाता है रजिस्ट्री का समय, वैसी परिस्थिति में उसे टाइम बांट करके आपके केस को खारिज कर दिया जाएगा। अगला प्रश्न है देवेंद्र यादव का। देवेंद्र यादव जी ने अपने प्रश्न में कहा कि मेरे पिताजी ने शामिलात परिवार की कमाई से अपने नाम पर एक जमीन खरीदी थी। पिताजी ने अपने उस जमीन को, उस खरीदी हुई जमीन को जो शामिलात परिवार की संपत्ति से खरीदी गई थी, उस जमीन को अपने छोटे के बेटे के नाम पर बेच दिया। मुझे उस जमीन के बिक्री के बारे में 10 साल बाद मालूम हुआ। क्या उस जमीन में अब मुझे हिस्सा मिल सकता है? उत्तर में मुझे कहना है देवेंद्र यादव जी, अगर शामिलात परिवार की संपत्ति से वह जमीन आपके पिताजी के नाम पर खरीदी गई थी, इस बात को अगर आप न्यायालय में साबित कर देंगे तब उस रजिस्ट्री को कैंसिल करके आपके हिस्से को अलग करके आपको दे दिया जाएगा। इसके लिए आपको स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट की धारा 32 में, section 32 of the specific relief act के अंदर में न्यायालय में आपको मुकदमा करना होगा। लेकिन यहाँ भी एक शर्त है कि आपको वहाँ यह साबित करना होगा कि यह संपत्ति जो मेरे पिताजी के नाम पर खरीदी हुई है, यह पूरे शामिलात परिवार की कमाई से खरीदी गई थी। अगला प्रश्न है दिलीप मौर्य जी का। इन्होंने अपने प्रश्न में कहा कि हम लोग 10-15 घर एक जगह पर रहते हैं, लेकिन हम लोगों का जो निकास गली है वो दूसरे व्यक्ति की ज़मीन से होकर जाता है। करीब 100 साल से हम लोग वहाँ पर रह रहे हैं और 100 साल से उस निजी ज़मीन मालिक के ज़मीन से हम लोग आते जाते थे। 100 साल के बाद लगभग वह वह निजी ज़मीन मालिक उस ज़मीन पर बाउंड्री कर रहा है, चार दीवारी कर रहा है, जिससे हम लोग का रास्ता अवरुद्ध हो गया है। इसके लिए अब हम लोगों को क्या करना होगा ताकि रास्ता खुल जाए? मुझे उत्तर में कहना है दिलीप मौर्य जी, इसके लिए आप एसडीएम के यहाँ जाएंगे, वहाँ पर आप रास्ता खुलवाने का एक केस करेंगे। अगर उसके बाद भी, उस आदेश के बाद भी एसडीएम साहब रास्ता खुलवाने में असफल रहे, तब आप सिविल कोर्ट में जाएंगे और सिविल कोर्ट में स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट की धारा उनचालीस यानी 39 के अंदर में रास्ता खुलवाने के लिए मुकदमा दायर करेंगे। न्यायालय सारे परिस्थिति को देखने के बाद कि आप लोग का घर वहाँ था, आप लोग उस निजी ज़मीन से आते जाते थे पहले से, समय काफ़ी गुजर चुका है, लेकिन अब वो चार दीवारी बनाकर रोक रहा है जिसका निजी ज़मीन था। वैसी परिस्थिति में न्यायालय आदेश देंगे कि उस रास्ता को खोल दिया जाए और उनकी चार दीवारी को ढा दिया जाए। अगर उस निजी ज़मीन वाले को ज़मीन की कीमत चाहिए, वैसी परिस्थिति में वह सरकार से मांग करे और सरकार उनकी ज़मीन की कीमत उन्हें दे देगी। तो धन्यवाद दोस्तों। अब विशेष अगले वीडियो में आपके चुनिंदा प्रश्नों का उत्तर मैंने इसमें दे दिया। आपके अधिकांश प्रश्नों का उत्तर मैंने कमेंट बॉक्स में दिया है, आप उसे वहां भी देख सकते हैं। धन्यवाद, नमस्कार। विशेष अगले वीडियो में। अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों और साथियों को शेयर करें, ताकि उन लोगों के पास भी अगर इन प्रश्नों के अनुसार कोई कानूनी समस्या है तो इस वीडियो को देखकर कानूनी रूप से न्यायालय में जाकर अपना निदान ढूंढ सकें। धन्यवाद।